नुश्कार दोस्तों स्वागत है आप सब का भुईशे कोचिंग सिरी गंगानगर के यूट्यूब चैनल पर मेजर ड्वेल्प्मेंट इन दैफिल्ड ओप आईटी की सीरीज के अंदर आज हमारी यह जो क्लास है कि 20 नंबर क्लास होने जा रही है एक टी टवंटी है अपना आईटी टवंटी है तो इनफोमेशन टेक्नोलोजी पर अधारित सुचना परोदोगी की इच्छेतर में होने वाले नवाचार पर अधारित यह क्लास इस क्लास में दोस्तों आपको दो स्वाल मिलेंगे एक रहेगा राजस्तान से समंदित और एक रहेगा देश दुनिया से समंदित बहुत अच्छे स्वाल है अच्छे त्रीके से नोर्स बनाईएगा पढ़ते रहिएगा कुछ स्टुडेंट्स के मैसेज आ रहे थे कॉर्सेज के बारे में तो बहुत सारे स्टुडेंट्स के मैंने एक्टिवेट कर दिये थे कुछ students जिनके रहे गए वो इस class के बाद मैं कोसिस करता हूँ किसी के networking के थे कि कोई बच्चा कह रहा था कि networking के जो topic है उन्हें problem आ रही है कोई student कह रहे थे MS office में problem आ रही है तो मेरी पूरी कोसिस है अगर आपको आज भी है तो आप message डाल देना मेरी कोसिस है कि मैं उसको complete कर दूँगा एक जो full form की PDF थी ये भी अभी तक link नहीं हो पाई है अभी इस class के बाद दोस्तों link हो जाएगी application में वहाँ से full form आप जुरूर पढ़के जाएगा दोस्तों exam के बारे में बहुत सारे student कमेंट कर रहे थे कि exam अभी तक देखो दोस्तों officially कोई ऐसी न्यूज नहीं है कि exam postpone है या कैसा भी है जिस दिन न्यूज होगी वह आप सब को पहले ही पता चल जाएगी जैसे ही कोई जानकारी आएगी तो एक जैसे हो सकता है आपका कोई एक दिन भी time भी आगे पिछो तो उसको भी manage करके चलना अच्छे तरीके से ताकि आपका समय जो है वह बहुत important है दोस्तों एक यह था दोस्तों कि मेरातन क्लास के बारे में मैं है वो कल लग जाएगा क्लास आप जाकर उस क्लास में लाइक करना दोस्तों सभी यह जो क्लास है दोस्तों मैं topic wise मैंने classes लगाई हुए यूट्यूब पर पढ़ना है वह यूट्यूब पर पुरानी classes देख सकते हैं सुचना साइक के लिए मैंने अभी फिछे कोई 15 दिन पहले 20 दिन पहले महिने बर पहले की classes है आप वहां से देख सकते हैं अब जो मेरातन होगी दोस्तों वह होगी complete syllabus पर अधारित मेरातन लेकर आउंगा जितनी आपकी unit है सुचना साइक में computer इसमें computer के topic है उस पूरी की पूरी यूनिट पर अपने यह मेरातन class होगी दोस्तों तो मेरातन जरूर होगी आप सब बहुत बड़ी होगी अगर आपने class को live नहीं लगाया दोस्तों तो बाद में लगा पाना बहुत मुश्किल हो जाएगा उसका जब time देखोगे ना कि इतनी देर की class है तो बहुत मुश्किल हो जाएगा इस लिए कोशिस करना की live आप सब जुड़ जाएगा इस class का link है वो सुबह लग जाएगा उसके बाद आप चैनल पे जाके class को like जरूर कर देना अपने दोस्तों के साथ share भी कर देना ये काम आपका है वाकी class लेकर आना मेरा काम है तो आपके लिए available रहूंगा आपका exam है no September को इसी तरीके से ये चीज़े चल रही है कुछ थोड़ी आज offline classes की भी याँ छुटी रखनी पड़ी तबियत थोड़ी ठीक नहीं थी फिर भी मैंने का चलो शाम की एक class है वो तंदर दस पंदरा मिनिट की तो आपके लिए लेकर आया हूं दोस्तों तो चलिए आज बात करते हैं आज की class की अगर बात करें तो ये जो class number है दोस्तों ये अप के तू प्रारुपों और परकिरियाओं को सुवर्स्च्ट करने के लिए कौन सा software बनाया गया है देखी दोस्तों नियाए विभाग के लिए नियाए विभाग के लिए नियाएक परकर्णों के परबंदन में सुधार या सुज़स्चित करने के लिए कौँ सा एप्लिकेशन बनाया गया है आप्सन आपके सामने है राज-ई ग्यान है ल-i-t-e-s है एच-t-e है या इन में से कोई नहीं तो दोस्तो इसका सही जवाब है वो क्या है ल-i-t-e-s है पहले बात करते हैं राज-ई ग्यान क्या है राज-ई ग्यान के बारे में मैंने आपको बता दिया था कि टीचर और स्टूडेंट्स के लिए एक ऑन-लाइन एजूकेशन प्लेटफॉम है जिसका नाम क्या है दोस्तो राज-ई ग्यान है तो पहले देखते हैं राज-ई ग्यान के बारे में राज-ई ग्यान में राज-कार्थ राजस्तान है एकार्थ क्या है इलेक्ट्रोनिक ग्यान एकार्थ क्या है इलेक्ट्रोनिक राज-ग्यान सिक्सकों और छात्रों के लिए ऑन-लाइन ए-लर्निंग प फुल्पोम क्या है दोस्तों litigation information tracking and evolution system बहुत अच्छा स्वाल है दोस्तों यह application जो है दोस्तों application software जो है वो किसके लिए बनाया गया है न्याइव विभाग के लिए बनाया गया है न्याइक परकुणों के परबंदन में और सुधार करने के लिए application बनाया गया जिसका नाम क्या है दोस्तों lights बोल सकते हैं जिसकी full form क्या है अभी अपनोंने बात किया है दोस्तों क्या है litigation information tracking evolution system है दोस्तों अब इसमें क्या है इसके बारे में भी बात करते हैं lights की अगर बात करें तो इस software के माध्यम से विभिन न्यालियों में लंब दोस्तों तो अगर आपसे पूछे कि न्याएवी बात के लिए अगर बानलो न्याएक परकरणों के परबंदन के लिए software की बात करें तो आप बता सकते हैं कौन सा software बनाया गया दोस्तों lights software की full form क्या है यह आपको में ने बता दी है तो software का नाम क्या है lights है दोसके बाद Tactical Education system होता है यह पहले स्टोर्प्वत्रू का है ह हाइर अजुकेशन या हम कह सकते हैं फोलपों है वह क्या है हाइर technical and medical education है दोस्तों क्या है उच्छ मम तकनीक की सिक्षा क्फ़वाई शिक्षा का मतलो hasn't के लिए अगर आपको किसी भी परकार की को जानकारी चाहिए तो वो कौन्से पॉर्टल पर मिल सकती है दोस्तों HTE का अर्थ क्या है दोस्तों higher technical and medical education है दोस्तों lights की full form क्या है राज की ज्यान की full form क्या है यह मैंने आपको बता दिया यह का अर्थ क्या है दोस्तों electronic और जहां यह शब्द आ जाए यह देख ले के बात करे की बात करे कि जितने भी पोर्टल से हो सारे के सारे internet के माधियम से यूज किया जाने वाले क्या है पॉर्टल है दो तरीके की चीजें होती है दोस्तों एक होता है जिसके अंदर offline काम कर सकते हैं एक software होता है online system के माधियम से access किया जा सकती है जैसे आप यूट्यूब चला रहे हैं अब यूट्यूब विदाउट इंटरनेट नहीं चला सकते आपने कोई वीडियो डाउनलोड किया हुआ वो अलग फैसलेटी है लेकिन अगर आप ये क्लास देख रहे हैं तो इंटरनेट की क्या है आप सेकता है इसलिए जितने भी ये वाले जो भी पोर्टल बने हुए है सारे किसके लिए है इंटरनेट जहां कंपल्सरी होगा दोस्तों अब अगर बात करें नेक्स्ट क्योस्टन की देश दुनिया के बारे में बहुत अच्छा स्वाल है दोस्तों सबसे पहले देखेगा कि विंडो 11 विंडो 11 की अगर बात करें तो विंडो 11 कब रिलीज हुई पांच एक्टूबर ए तो हजार ए एक्किस को पांच एक्टूबर दो हजार एक्किस को कौण सा ओपरेटिंग सिस्टम रिलीज हुआ विंडो 11 विंडो की अगर बात करें तो विंडो ओपरेटिंग सिस्टम कौन सी कमपनी का है तो आप सब जानते हैं Microsoft कमपनी का है Microsoft कमपनी की अगर बात करें तो Microsoft कमपनी का latest ओपरेटिंग सिस्टम भी कौन सा है Microsoft कमपनी का एक ओपरेटिंग सिस्टम आया था लाइव टाइल्स का यूज किया जाता था यान कि Microsoft Company का एक operating system आया जिसका नाम है विंडो एट विंडो एट जब आई थी दोस्तों तो उसमें start button नहीं दिया start button नहीं दिया तो उसके स्थान पर जो start button का काम था वो किसके माध्यम से होता था लाइव टाइल के माध्यम सी लाइव टाइल क्या होता है जैसे अंड्रोइड फोन के अंदर start button नहीं होता वहां भी तो अपने सारा काम करते हैं वैसे ही विंडो एट की structure थी दोस्तों अब इसने पूछा क्या है mirror device, mirror device को हम एक और नाम से भी जान सकते है desktop शेयर भी बोल सकते हैं क्या बोल सकते है desktop पशेयर भी बोल सकते हैं यह हम और भी बोल सकते है screen changer क्या बोल सकते है screen Share आपने कभी नोट किया होगा जिसे आपके mobile के अंदर Android के अंदर एक ऐसी फैसलेटी है Android फॉन में जिससे आप क्या करते हैं कि आपकी जो स्क्रीन है वो टीवी पे चली जाती है जो काम आप मोबाइल में करते हैं वैसा का वैसा काम किसमें हो रहा है तीवी में दिखाई दे रहा है इसको हम बोलते हैं दोस्तों स्क्रीन शेर बोल दो सब्सक्रीन शेर के लिए Windows 11 में आपको फीचर दिया गया है तो बहुत अच्छा सवाल है दोस्तों इस सवाल का सही जवाब तो क्या हो जाएगा screencast हो जाएगा क्या हो जाएगा screencast सब के बारे में बात कर लेते हैं थोड़ी थोड़ी एक शब्द है fox assist fox assist होता क्या है पहले इस चीज़ को भी समझेगा दोस्तों बात करते हैं fox assist की fox से assist अच्छा स्वाल है fox assist है क्या windows का एक क्या है utility software है windows का क्या है utility software है windows का क्या है दोस्तों एक है utility software है fox assist का काम क्या है इस चीज़ को देखिए आपकी जो window होती है उसके अंदर बहुत सारे क्या आते हैं notification आते है window जब आप use करते हैं उसमें बहुत सारे क्या आते है notification जैसे YouTube की class टार्ट होई दूसका notification आ गया WhatsApp का कोई notification आ गया को Instagram का आ गया कोई Facebook का आ गया कोई Twitter का आ गया कोई हाइक का आ गया जितने भी आप applications यूज करते हैं उन सब क्या आते है notification ये Android की बात हो रही है अगर आप computer own करते हैं और computer की अगर बात करें तो उसमें भी बहुत सारे क्या आते हैं दोस्तो notification आते हैं कैसे notification हो सकते हैं जैसे आपने pen drive लगाई होगी और बाहर निकाला होगा या आपने क्या क्या किया होगा कि कोई भी drive है या file को delete किया होगा या आपने क्या किया होगा, वोलियूम को कम किया होगा, या ज़्यादा किया होगा, या आपके कंप्यूटर में कोई वायरस आ गया होगा, या आपके कंप्यूटर की मेमरी फुल हो गई होगी, इससे समंदित उसके बार-बार क्या आते रहते हैं, नोटिफिकेशन आते रहत करने वाला नहीं हो और इतने में आपने कहा कि अब मुझे कोई डिश्टर नहीं करें इतने में नोटिफिकेशन आ गया फिर आपने बड़ाइद उसको हटाया फिर इतने में नोटिफिकेशन आ गया इस समझ्या से बचने के लिए विंडो 10 से यह फीचर जोड़ दिया गया इस फिचर का नाम क्या है दोस्तों फोक्स असिस्ट है यह करता क्या है जितने भी आपके नोटिफिकेशन आते हैं उन नोटिफिकेशन को क्या कर देता है सुनी सुनूज कर देता है जितने भी नोटिफिकेशन आते हैं उनको क्या कर देता है सुनूज कर देता है तर अब यह सुनूज का मतलव क्या हुआ कि मैंने कहा दिया कि मेरा जो काम है वो एक घंटे तक यानि कि नो बज़े से लेकर दस बज़े तक जो मैं काम कर रहा हुना यह काम मेरा बहुत इंपोर्टेंट है और इसमें मुझे कोई डिस्टरबेंस नहीं चाहिए ऑपरेटिंग सिस्टम की तरफ से तो आप जाएंगे इसमें फॉक्स असिस्ट में आपने वहां पर टाइम लगा दिया नो से दस का एक घंटे तक कोई भी नोटिफकेशन नहीं आएगा यह सौप्व इंटरेटी बंद कर दिया हूँ वैसे हैं कि नोटिफकेशन को सुनूज रखने के लिए किसका यूज किया जाता है फोक्स असिस्ट विंडो 10 की क्या है एक यूटिलीटी है दोस्तों अब आगे वाले ऑप्शन पर बात करते हैं दूसरा क्या है क्रेक्टर मैप हैं दूसर सिंबल लगाना हो या आपने कोई पाई सिंबल लगाना हो यह सिंबल तो हमारे किसमें नहीं होते कीबोर्ड पे तो होते नहीं है अगर ऐसे सिंबल आपको चाहिए जो आपकी कीबोर्ड पे नहीं है तो आप विंडो में जाए चार्ट मेन्यू पर क्लिक करेंगे एसे स्री सिंबल चाहिए या हम सिंबल का दूसरा नाम भी जान सकते हैं क्या होता है स्पेशल जो क्रेक्टर होते हैं उनको हम सिंबल बोलते हैं जैसे कॉपी राइट चाहिए रिजिस्टेड चाहिए पाई सिंबल चाहिए यह सारे के सारे सिंबल अगर आपको कीबोर्ड पर नहीं मिल सो 2022 की आप सब जानते होंगे नए सिस्टम के अकोरडिंग यो यूटिलीटी है वो हमारेों जम होते हैं में सौप्टियर होते हैं कि भी अगे बातों करते हैं दौसाप्र में बता दिये औक से सिस्ट करेक्ट्र में उसके बाद बात करें वाइफाई तो Wi-Fi के बारे में सब जानते हैं wireless fidelity इसका IEEE जो standard है दोस्तों वो कितना होता है 802.11 Wi-Fi sense क्या होता है Windows के अंदर एक स्वीधा दी गई है Wi-Fi sense की जहां भी आपका network मिलेगा Wi-Fi उसको क्या कर लेता है यह sense कर लेता है without username और password आपको internet की स्वीधा देता है जिसका नाम क्या है दोस्तों Wi-Fi sense है screencast के बारे में अच्छे तरीके से बता दिया है mirror device के लिए हम किसका use करते है screencast का snap assist क्या है दोस्तों सनय पशिष्ट की बात करें तो आपके desktop पर आपके desktop पर multiple screen को multiple screen को run करने के लिए अब यह क्या होता है multiple screen run करने वाला concept यह आपका computer की screen का क्या है यह desktop है अगर आप बात करें किसकी snap assist की तो snap assist क्या करेंगा आपके पास मालो यहाँ पर कोई picture है वो को screen है आप चाहते हो कि इतने से area में एक screen चले इतने area में एक screen चले इतने area में एक और इस area में अलग चले तो इसके लिए हम किसका यूज कर सकते हैं दोस्तो snap assist का यूज कर सकते है snap assist क्या करता है आपकी desktop पे जैसे word चला है एक side में word चला है, एक side Excel चला है, एक side आपने कोई वीडियो चला रखा है इसका मतलब एक ही desktop पर multiple screen को organize करने के लिए हम किसका यूज करते है Snap Assist का Use करते हैं और Snap Assist की अगर बात करें तो इससे आप Eक समय में कितनी Screen आप ले सकते हैं? चार Deswegen पर आप Run कर सकते हैं याझनि की चार जो टास्क जो एक साथ आपकी Screen पर Run कर सकते हैं Otherwise आपने देखा होगा औरJason पीछे चुप जाता है अगर आप ऐसा काम करना चाहते हैं कि एक साथ चार्श ग्रीन आई तो किसका यूज़ कर लो सनेप एसिष्ट का यूज़ कर सकते हैं दोस्तों अच्छा स्वाल है स्निपिंग टूल क्या है स्निपिंग टूल क्या है सेलेक्Тेड एरिया का स्क्रीन शॉट करने के लिए स्क्रीन शॉट करने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं थिए स्निपिंग टूल माल लो एक तो screenshot होती है screenshot का मतलो इस पूरी screen का आपके पास एक shot मिल जाएगा लेकिन क्या है Snipping Tools क्या कहता है कि मुझे केवल और केवल इतने से area का screenshot करना है selected area का screenshot करना है तो किसका सारा ले लो Snipping Tool का याद रख लेना चाप लेना इसकी एक क्या होती है shortcut की होती है दोस्तो shortcut की क्या होती है भी इसकी एक तो keyword पे की होती है window की एक keyword पे की होती है shift की ठीक है सर और एक keyword पे की होती है s की window plus shift plus s से क्या हो जाएगा आपका screenshot हो जाएगा आपने अगर ms word वाली class लगाई हो तो आप comment करके बता देना alt plus shift plus s और Ctrl प्लेस Shift प्लेस से S यह क्या काम करते हैं कहां कहां काम करते हैं दोस्तों जुरूरी नहीं है कि सब जगा काम करेए तो जुन्होंने पढ़ा हुआ अच्छे तरीके से में इन कमेंट वोक्स में बताना Alt Shift प्लेस स का Ctrl Shift प्लेस स का Windows Shift S मैंने बता दिया है Snipping Tools के लिए होता है यह थी दोस्तों नई टेक्निक पर अधारित Windows से समंदित सवाल और Windows के बारे में अगर Mirror Device की बात करेत हमारे पास क्या होती है Screencast और एक स्क्रीन पर Multiple अगर आपने व्यू देखने हो Multiple अगर प्रोग्राम एक साथ Run करने हो तो क्या है Snip Assist है दोस्तों तो मिलते हैं इसी तरह की के एक और Class के साथ दोस्तों मुलाकात करेंगे एक चोटी सी जानकारी और मेराथन के बारे मैंने बता दिया कि उसका Link लगा दिया जाएगा आप उस पे जाके Class को Like कर देना दूसरी बात यह है कि एगर आपको ये Classes की PDF बिचाएए तो आप बहुषय कोचिंग सीरी गंगानगर के Telegram चैनल को जोइन कर सकते हैं और एक जो IT से समंदी जो Classes जो PDF है बुक की वो मैंने आपको बता दी थी बहुषय कोचिंग अप्लिकेशन में उसको लिंक कर दी है अब आप क्या कर सकते हैं टेलिग्राम चैनल और बहुषय कोचिंग अप्लिकेशन का जो लिंक है वो इसी वीडियो की किरायाओं दोस्तों मिलते हैं एक नई क्लास के साथ तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार जय हिंद्ध